दोस्तो हम बात करने जा रहे हैं आज सम्प्रड़क्ट फॉर्मुले की बारे में सम्प्रड़क्ट फॉर्मुला तो सबसे लिए जानते हैं कि सम्प्रड़क्ट फॉर्मुला क्या है प्रड़क्ट फॉर्मूला एक्सल के अंदर में एक प्रड़क्ट फॉर्मूला होता है, तो प्रड़क्ट फॉर्मूला क्या करता है, वो नंबर्स को मल्टिप्लाई करता है, तो एक्सल के अंदर में दो फॉर्मूले है, सम प्रड़क्ट दो फॉर्मूले से बना है, मिलके, पहला है sum और दूसरा है product तो sum का काम क्या होता है plus करना और product का काम क्या होता है multiply करना तो sum product मुझे है कि multiply को product करता है इसे example के तोर पे हमारे पास quantity है और amount भी है 85, 78 रूपीज की इसाब से sell हुआ है तो अगर मुझे total amount निकालना है कि total कितना amount का sell हुआ अगर हम sum product यूज ना करे तो हमें इसके बगल में एक एक का multiply करना होगा और इसका इस्तमाल हम इस तरह से करेंगे और फिर इसका हम total निकालेंगे तो इन सबों के लिए मुझे इतने साब रोबोज इतने साली calculation करने पड़ेगी बट sum product इसको एक cell के अंदर में कर देता है जैसे sum product और हमने पहले में quantity दिया कॉमा किया और दूसरे में हमने क्या लिया? एमान के लिया इस list को इस list से multiply करके उसका sum यहां निकाल के दे देगा sum product पट sum product को हम area में इस्तमाल करते हैं जैसे मुझे इन दोनों का difference निकालना है difference का total मतलब कि मुझे इस number में से इस number को minus करना है और फिर उसका सब का total यहां करना है कि total क्या हो? तो यहां हम बात करना है sum product भी कर सकते हैं तो यहां sum product के अलावा हम area भी इस्तमाल कर सकते हैं कि sum हमने इसको select किया minus इसको select कर लिया बट इसमें आपको control, shift, enter, press करना होगा तब जाके result आए क्योंकि area है बट इसी चीज़ को हम sum product के अंदर अराम से कर सकते हैं sum product हमने इसको select किया अब यहां पे हम कौमा नहीं देंगी जैसी कि हमने यहां पे कौमा दिया था इस तरह का कमा यहां पे بالकुल नहीं होगा हमें यहां पे minus करना होगा अगर आप कौमा देते हो तो multiply हो जाएगा minus देते हो तो यहां पे आपका sum हो आगा अब आप formula वार में जाके evaluate formula में देख सकते हो कि some product में क्या-क्या चीजे हुआ, calculation हुआ, और यहां पे आपको आजा रहे हैं मैं सुझीत कुमार आपको बता रहा था advance excel की कुछ tricks वैली topics के बारे में इसी तरह की topics हम दिन में कमसे 20-25 वीडियोज अप्लोड करते हैं अगर आप मेरे साथ जुड जाएं तो आप इस तरह की वीडियोज की notification मिल सकते हैं जुडने के लिए कुछ नहीं करना है बस subscribe button को प्रेस किजिए and notification को on करते हैं अगर आप sequentially वीडियो चाहते हैं आप सिद्ब से चाहते कि मैं advance excel सीखू और sequentially वीडियो चाहते हैं तो आप जो है मेरे mobile app को download कर सकते हैं mobile app को download करने के लिए play store में जाना है and play store में search करना है Excel Emarch Training यहाँ पी आप मेरे साथ chat के तुरू जो भी बातचित करना चाहते हैं उससे बात कर सकते हैं बहुत सारी free study material ले सकते हैं और store में हमारे courses को purchase कर सकते हैं और आप और भी जड़ा advance लिखना चाहते हैं तो मेरे साथ जोइन कर सकते हैं online live class जूम के जरिए तो login करे iptindya.com या free download करे मेरी mobile app को Thank you